दस बारह कितने कौन के
उत्तरकाशी वाली गाड़ी में चले जाएंगे
गाड़ी है
इसको भिजवा कितने हुए
जांच करो, जांच करो, जांच करो।
तो ये है, ये बहुत भयंकर वाली भीड़ हो रखी है यहाँ पे और यही है saheed smarak. यहाँ इतनी भीड़ लगी हुई है कि क्या है बताएं। और जो बॉबी पवार जी हैं जो अध्यक्ष थे वो अंदर हैं और और छब्बीस आर सी वगैरह चाहिए, जो आर सी और I D. Hello दोस्तों, good morning, welcome back to my new blog. और दोस्तों सुबह के लगभग साढ़े नौ बज चुके हैं और मैं अभी जा रहा हूँ गांधी पार्क उधर की तरफ, जैसे कि कल मैंने आपको वीडियो में बोला भी था। तो देखते हैं वहाँ पे अगर मिलेंगे सभी लोग तो दिखा दूंगा मैं जैसा भी होगा। तो अभी फ़िलहाल चलते हैं आगे और फटाफट से विक्रम वगैरह पकड़ते हैं और चलते हैं घंटाघर की तरफ। तो दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूं रेलवे स्टेशन यानी कि मसूरी बस अड्डे पे। और यहाँ पे देखिए इतनी भीड़ लगी हुई है लड़कों की आज। और लड़के मतलब उनको जाने के लिए गाड़ियाँ अभी नहीं हैं, तो गाड़ियाँ आने वाली हैं। इतनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई है, कोई टिकट काट रहा है तो कोई कहीं जा रखा है और लगातार बातचीत भी हो रही है। और ये देख सकते हो ये वाली बस आ गई है, प्राइवेट बसें भी लगा दी हैं इन्होंने। और ये दो बसें हैं अभी और इसके बाद और बसें भी आनी बाकी हैं अभी। और दोस्तों मतलब कल के उससे क्या बताएं कि कल रात को ग्यारह बजे इनका कुछ फाइनल हो पाया है लड़कों का, थोड़ा बहुत जितना भी हो पाया होगा। और बाकी देख सकते हो आप इतनी भयंकर वाली भीड़ लगी हुई। भाई साहब इतनी भीड़ लगी हुई है यहाँ पे उत्तरकाशी जाने वाले लड़कों की जिनका पेपर है कल। और ये देखो बहुत सारी भीड़ लगी हुई है। और अभी अभी फिर से दो रोडवेज की बसें आ गई हैं, एक ये है और एक इसके जस्ट पीछे है। तो ये बसों बसें मतलब लगातार आ ही रही हैं और कमी पड़ने के कारण यहाँ पे प्राइवेट बसों में भी भेजा जा रहा है। देख सकते हो आप, ये है मसूरी बस अड्डा यानी कि रेलवे स्टेशन।
कितने लोग?
उत्तरकाशी वाली गाड़ी में चले जाएंगे
तो दोनों जगह कवर कर रहे हैं,
उत्तरकाशी भी कवर करना है हमने, चिन्याली भी कवर करना है,
गाड़ी है इसको भिजवा कितने हुए
श्रीनगर वाले बिठा दिए।
दोस्तों मैं हूं अभी रेलवे स्टेशन पे और यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई है लड़कों की जिन्होंने पेपर देने जाना है। बसें भी लगातार आ रही हैं और उसमें बैठ करके लड़के जा रहे हैं जहाँ जहाँ भी उनका पेपर है। तो अभी बहुत सारे लड़के हैं जिन्होंने अभी मतलब बस नहीं मिली है उनको, तो कोई श्रीनगर वाला है, कोई उत्तरकाशी, कोई टिहरी, मतलब बहुत सारे इलाकों के हैं।
टैक्सी में मैक्सी
टैक्सी है, मैक्सी नहीं है हमारे पास। एक काम करो ना, नीचे मैक्सी
मैक्सी कुछ तो आई है हमारे यहाँ,
मैक्सी वो जा रही है, उसका भी पटवारी का पेपर है, ड्राइवर है उसका भी पटवारी का पेपर है, उसको जाना है, बुला लो, उसको ना से ही बुलाइए।
एक काम करना, ये पीछे गाड़ियाँ खड़ी होंगी,
एक लड़के को बुलाओ,
गांधी रोड पे हमारे कहने पे सर वो आएगा नहीं, गाड़ियाँ नीचे खड़े। अरे नहीं वो चलो ये नीचे खड़े सर, कोई एक आप भेजोगे ना, क्या नाम है। जांच करो, जांच करो,
लाठीचार्ज की जांच करो,
जांच करो।
दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूं डी एम कार्यालय के बाहर और यहां पे मतलब बहुत सारी भीड़ यहां पे भी जमा है। और दोस्तों ये है वो एरिया जहाँ पे saheed smarak है और सामने गेट दिखाई दे रहा है आपको, तो इसके पीछे है उधर की तरफ लड़के हैं। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो आप इतनी भयंकर भीड़ है कि लोग बॉबी पवार के सपोर्ट में आ रखे हैं और इन्होंने लगभग लगभग पेपर भी अपना बाइकआउट कर दिया है जो कल होने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है अभी कि बॉबी पवार को इन्होंने कल हिरासत में ले लिया था और उनके साथ तकरीबन चौदह पंद्रह लोग और हैं जिनको हिरासत में लिया गया है और उनको छुड़ाने के लिए यहाँ पे बेल दिलाने के लिए लड़के यहाँ पे आ रखे हैं डी एम कार्यालय में। और ये यहाँ पे तमाम सारे लड़के जगह जगह के हैं, कोई चमोली, कोई रुद्रप्रयाग, कोई जौनसार का, तो अलग अलग इलाकों से आ रखे हैं लड़के यहाँ पे, बहुत बड़ी संख्या में आ रखे हैं। और बताया जा रहा है ये लड़के कल जो है पेपर होने वाला है उसको भी नहीं देंगे, तो उन्होंने पूर्ण रूप से मतलब बाइकआउट कर दिया है उस पेपर का जो कि कल होने वाला था। और ये देख सकते हो आप किस तरीके से यहाँ पे हो रहा है। और कुछ और भी फुटेजें यहाँ की जो भी उपलब्ध हो पाएंगी वो मैं आपको दिखाऊंगा, तो ये आप देख सकते हो। तो यह है, ये बहुत भयंकर वाली भीड़ हो रखी है यहाँ पे। और यही है saheed smarak जहाँ पे मतलब आंदोलन चल रहा था। और ये देख सकते हो अंदर यहाँ पे बैरिकेडिंग लगा रखी है, अंदर जूम करके दिखाता हूँ।
अरे बाबू दुनिया आ रही है, पूरी भीड़ है यहाँ
तो अंदर है कुछ लड़के और ये देख सकते हो आप। बहुत ही भयंकर भीड़ हो रखी है और कुछ लोग लोगों को पुलिस ले भी गई है। और अंदर देख सकते हो आप बहुत सारे अंदर भी हैं इसके अंदर।
बैरिकेडिंग लगा रखी है सामने दरवाजे पे और पुलिस वाले भी लगे हुए हैं। और इसके अंदर देख सकते हो आप वो। और दोस्तों लगातार भीड़ इतनी बढ़ रही है कि लगातार लड़के आ ही रहे हैं मतलब अभी, और आ, मतलब कम नहीं हो रही है भीड़। तो दोस्तों ये देख सकते हो आप saheed smarak में इतनी भीड़ लगी हुई है कि क्या है बताएं। और जो बॉबी पवार जी हैं जो अध्यक्ष थे वो अंदर हैं और उनको मतलब जमानत के लिए आर सी मांगी गई है और इतने कागज़ मांगे गए हैं और वो भी लगभग लगभग छब्बीस आर सी बताई जा रही है। ये देख सकते हो किस तरीके से मतलब यहाँ पे बहुत सारे लड़के अभी भी जमा हैं और अंदर उधर की तरफ बैरिकेडिंग लगा रखी है जहाँ लड़कों को रखा गया है। और छब्बीस आर सी वगैरह चाहिए, जो आर सी और I D, छब्बीस आर सी और I D चाहिए तब जा कर के जमानत होगी। तो ये आप देख सकते हो कितने बच्चे यहाँ पे जमा हो रखे हैं अभी तक।
मतलब कोई अगर dehradun में है जानने वाला, उसके पास आईडी और वो है, वो आ जाए मतलब यहाँ से। नहीं नहीं, आईडी तो कहीं की भी चाहिए, हर कोई को दे तो नहीं देना तैयार।
तो दोस्तों बहुत दुखद है, लाठी चार्ज करी है उत्तराखंड पुलिस ने और वो भी बड़े आराम से धरना प्रदर्शन कर रहे थे berozgaar और बिना मतलब के लाठी चार्ज हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे आ रखा हूँ मैं डी एम ऑफिस के पास saheed smarak है और यहाँ पे आ रखा हूँ। तो यहाँ पे इतनी भीड़ लगी हुई है लड़कों की और बॉबी पवार को छुड़ाने के लिए यहाँ पे मतलब बेल दिलाने के लिए। दोस्तों लगभग दोपहर के बारह बज चुके हैं और अभी भी यहाँ पे इतने सारे लड़के हैं कि क्या बताएं। कुछ लड़के तो सुबह निकल गए थे रोडवेज बसों में अपने अपने जगह पे जहाँ भी उनका पेपर है, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे लड़के अभी भी यहाँ पे हैं।